Hello everyone, welcome to my channel. तो आज हम लेकर के आए हैं यूपी टेट 2017 का क्वेश्चन को लेकर के आए हैं। ये पूरे क्वेश्चन को 2017 में क्वेश्चन पूछा गया था यूपी टेट में। तो social studies से हम उसी क्वेश्चन को लेकर के आए हैं, जिसमें आज का पहला क्वेश्चन है, ताम्र काल में महाराष्ट्र के लोग मृतकों के शरीर को फर्श के नीचे किस तरह रखकर दफनाते थे? ताम्र ताम्राश्म काल में, यानी ताम्र काल में महाराष्ट्र के लोग मृतकों के शरीर को फर्श के नीचे किस तरह रखकर दफनाते थे? ऑप्शन दिया हुआ, उत्तर से दक्षिण की ओर, पूरब से पश्चिम की ओर, दक्षिण से उत्तर की ओर, पश्चिम से पूरब की ओर। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, उत्तर से दक्षिण की ओर दफनाते थे ये लोग। सिर रहता था उत्तर उत्तर की ओर और पैर रहता था दक्षिण की ओर, तो उत्तर से दक्षिण की ओर इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन वन, उत्तर से दक्षिण की ओर रख करके फर्श के नीचे रख करके दफनाते थे मृतकों के शरीर को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूची वन सूची टू में सम्मिलित कीजिए और सूचियों में दिए गए कूट की सहायता से सही उत्तर चुनिए। सूची वन में उत्पाद दिया हुआ है और सूची टू में, सूची टू में उसका स्रोत दिया हुआ है। तो अफीम, अफीम क्या चीज़ से बनता है? अफीम का स्रोत क्या हो सकता है? छाल होगा, जड़ होगा, फल होगा या तना होगा? तना होगा, क्या होगा? इसको अफीम का फल होना चाहिए क्योंकि फल से ही अफीम बनता है। हींग, हींग क्या होगा? जड़, छाल, रबर। रबर क्या होगा? कुनैन, छाल, जड़, फल, तना। कुनैन छाल होना चाहिए। डी का पहला, फर्स्ट का और फल थर्ड, फर्स्ट में थर्ड है, एक ही में ऑप्शन टू में ही दिया हुआ है, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू। अफीम, अफीम फल से, अफीम का स्रोत फल है और हींग का स्रोत है जड़, और उसके बाद रबर का स्रोत है तना और कुनैन का स्रोत है छाल। इसका से राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य विधान मंडलों के निर्वाचन हेतु सिद्धांतों में सम्मिलित है, क्या सम्मिलित है? ऑप्शन दिया हुआ है, यह वयस्क मताधिकार के आधार पर होंगे, प्रत्येक क्षेत्रीय निर्वाचन क्षेत्र के लिए केवल एक निर्वाचन सूची होगी। ऑप्शन थ्री में दिया हुआ धर्म, जाति, लिंग आदि के लिए निर्वाचक सूची बनाने में कोई स्थान नहीं होगा। ऑप्शन फोर में दिया हुआ है, राजनीतिक दलों को अपने समवाय के मानक स्थापित करने की स्वतंत्रता होगी। दिए गए कूट के अपना सही उत्तर चुनिए। तो कूट में दिया गया है One two one three four पहला में टू थ्री देखते हैं एक और फिर से। क्वेश्चन है, राज्य विधान मंडलों के निर्वाचन हेतु सिद्धांतों में सम्मिलित है। कौन सा सिद्धांत सम्मिलित है राज्य विधान मंडल के निर्वाचन में? पहला है, यह वयस्क मताधिकार के आधार पर होंगे तो ये तो राइट होगा, वयस्क मताधिकार के आधार पर होगा। और दूसरा है, प्रत्येक क्षेत्रीय निर्वाचन क्षेत्र की केवल एक निर्वाचन सूची होगी तो केवल एक निर्वाचन सूची होती है प्रत्येक निर्वाचन क्षेत्रीय निर्वाचन में, तो ये भी सही है। और तीसरा है, धर्म जाति लिंग आदि के लिए निर्वाचक सूची बनाने को स्तर, तो धर्म जाति लिंग आदि के आधार पर निर्वाचक सूची को नहीं बनाया नहीं बनाया जाता है, तो इस प्रकार से ये भी राइट होगा। और ऑप्शन फोर में दिया हुआ है, राजनीतिक दलों को अपने समवाय के मानक स्थापित करने की स्वतंत्रता होगी, और राजनीतिक दल अपना समवाय का मानक स्थापित करते हैं, इसकी स्वतंत्रता है उन्हें प्राप्त। तो इसलिए प्रकार से इसका राइट आंसर होना चाहिए वन टू थ्री फोर, सभी होना चाहिए, चारों ऑप्शन होना चाहिए। देख लेते हैं एक बार, हाँ राइट आंसर सभी है, चारों है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूची वन सूची टू से सुमिलित कीजिए तथा नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन कीजिए। तो सूची वन और सूची टू में, सूची वन में समाचार पत्र है, सूची टू में आरंभ करने वाले प्रकाशक, आरंभ करने वाला प्रकाशक का नाम दिया हुआ है लीडर, और बॉम्बे क्रॉनिकल, इंडिपेंडेंट और जस्टिस। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा, एक बार चेक कर लेते हैं, question number ninety four, Leader Madan Mohan Malviya, Malviya Leader का वन ही हो जाएगा। बॉम्बे का Bombay Chronicle Pherozeshah Mehta, Independent Motilal Nehru और जस्टिस टी एम नायर। इस प्रकार से इसका राइट आंसर जो होगा one two four three, one two option one दिया हुआ है, वन टू फोर थ्री, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, निजी क्षेत्र के उस विश्वविद्यालय को चिन्हित कीजिए जो उसके सापे सापेक्ष दिखाए गए स्थान से सुमिलित नहीं है। महर्षि सूचना प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय लखनऊ, एमिटी विश्वविद्यालय गौतम बुद्ध नगर, जगत गुरु राम भद्राचार्य विखंडन विश्वविद्यालय चित्रकूट धाम, इंटीग्रल विश्वविद्यालय लखनऊ। तो एमिटी विश्वविद्यालय गौतम बुद्ध नगर, निजी क्षेत्र के उस विश्वविद्यालय को चिन्हित कीजिए जो उसके सापेक्ष दिखाए गए स्थान से सुमेलित नहीं है।
निजी क्षेत्र के उस विश्वविद्यालय को चिन्हित कीजिए जो उसके सापेक्ष दिखाई गए स्थान से सुमिलित नहीं है। इसका राइट आंसर हो जाएगा एमटी विश्वविद्यालय Gautam Buddh Nagar. Right answer option two. Next question है, निम्नलिखित में से कौन सा एक सुमिलित नहीं है? डेसिबल ध्वनि की प्रबलता की इकाई, अश्व शक्ति की, अश्व शक्ति की इकाई, समुद्री मील नाव संचालन में दूरी की इकाई, सेल्सियस ऊष्मा की इकाई। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फोर, सेल्सियस ऊष्मा की इकाई। निम्नलिखित में से कौन सा एक सुमिलित नहीं है? तो सेल्सियस ऊष्मा की इकाई, ये सेल्सियस नहीं, सुमिलित नहीं है। डेसिबल ध्वनि की प्रबलता की इकाई, अश्व शक्ति शक्ति की इकाई, समुद्री मील नौ संचालन से दूरी की इकाई, सभी सम्मिलित सम्मिलित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूची वन सूची टू को सुमिलित करने बोल रहा है। इसमें भी विश्व के द्वीप है, स्वामित्व वाला देश है, एल्यूशी, एल्यूशियन द्वीप, बियर द्वीप, ग्रीनलैंड और फ्रेंच जोसेफ द्वीप। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा four three two one, Aleutian द्वीप का राइट आंसर यूएसए, यूलिशियन द्वीप का। बियर द्वीप हो जाएगा नॉर्वे और ग्रीनलैंड हो जाएगा डेनमार्क और फ्रेंच जोसेफ द्वीप रूस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तेरहवीं और चौदहवीं सदी ईस्वी में भारतीय किसान खेती नहीं करते थे। किस चीज़ का खेती नहीं करते थे भारतीय किसान तेरहवीं और चौदहवीं सदी में? तो तेरहवीं और चौदहवीं सदी में मक्के की खेती नहीं होता था। मक्का की खेती का प्रचलन तो अमेरिका से हुआ है, तो मक्के की खेती किसान, भारतीय किसान नहीं किया करते थे तेरहवीं चौदहवीं सदी में। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा एक भारत का बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट नहीं है? बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट नहीं है हिमालय, विंध्यन और दो ऑप्शन 99 क्वेश्चन नंबर, उत्तरी पूर्वी भारत और पश्चिमी घाट। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू विंध्यन। निम्नलिखित में कौन से भारत का बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट नहीं है? विंध्याचल, विंध्यन, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बारहवें वित्त कमीशन की सिफारिशों के अनुसार वर्ष 2009-10 तक केंद्र एवं राज्यों का राजस्व घाटा होना चाहिए शून्य प्रतिशत, वन प्रतिशत, टू प्रतिशत, थ्री प्रतिशत, कितना होना चाहिए? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वन, ऑप्शन वन, शून्य परसेंट, जीरो परसेंट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वृक्षादित क्षेत्र सर्वाधिक है, कहाँ है सर्वाधिक वृक्षादित क्षेत्र?
तो पूर्वी डेक्कन क्षेत्र है, पूर्वी डेक्कन में बिछा, वृक्षादित क्षेत्र सबसे ज़्यादा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इसको भी सूची वन सूची टू को सम्मिलित करने बोल रहा है, पुस्तक और लेखक दिया हुआ है। तो आयो autobiography of an unknown Indian और दूसरा है India India wooded civilization confession of lover the English teacher. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option two two four one three. तो autobiography of an onion Indian, तो इसका हो जाएगा Nirad C Chaudhuri. Right answer Nirad C Chaudhuri. Indian of wooden civilization, इसका हो जाएगा option four B S Nayapal Kut. और confession of of a lover, confession of a lover, इसका राइट आंसर हो जाएगा Mulk Raj Anand. The English teacher, इसका राइट आंसर हो जाएगा आर के नारायण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी की आयु का मापन निम्न में से किस विधि द्वारा किया जाता है? आयु का मापन, पृथ्वी की आयु का मापन, ये सारे के सारे क्वेश्चन 2017 में यूपी टेट में पूछा गया था। तो पृथ्वी की आयु का मापन निम्न में से किस विधि द्वारा किया जाता है? इस क्वेश्चन से बनाने से ये फायदा होगा कि आपको पता चल जाएगा किस टाइप से क्वेश्चन आता है टेट में। पृथ्वी की आयु का मापन निम्न में से किस विधि द्वारा किया जाता है? तो यूरेनियम विधि द्वारा पृथ्वी की आयु का मापन किया जाता है। Right answer option four. Next question है, आर्थिक नियोजन भारतीय संविधान की किस सूची में सम्मिलित है? आर्थिक नियोजन भारतीय संविधान की संघ सूची में है, राज्य सूची में है, समवर्ती सूची में है आ, या फिर विशेष सूची में है? आर्थिक नियोजन संघ सूची, राज्य सूची, समवर्ती सूची। तो समवर्ती सूची में होना चाहिए क्योंकि राज्य का भी ये विषय है आर्थिक नियोजन का, और संघ का भी है, केंद्र का भी है। तो इस प्रकार से इसका राइट आंसर ऑप्शन थ्री होना चाहिए। एक बार देख लेते हैं option three. Right answer option three है समवर्ती सूची, क्योंकि राज्य का भी, केंद्र का भी, देश का भी इसका इससे संबंध है, इसलिए समवर्ती सूची हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में अंग्रेजों ने प्रथम मदरसा कहाँ स्थापित किया था? तो सबसे पहले भारत में अंग्रेजों ने कलकत्ता में प्रथम मदरसा स्थापित किया था। Right answer option four. Next question है, भारत में प्रथम नियमित जनगणना किस वर्ष की गई थी? तो प्रथम नियमित जनगणना 1881 में की गई थी भारत में, प्रथम नियमित जनगणना 1881। नेक्स्ट क्वेश्चन, जैसे बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है ये वाला, जैसे जैसे अर्थव्यवस्था का विकास होता है जीडीपी में तृतीय क्षेत्र का अंश घटता है, घटता है, फिर बढ़ता है, बढ़ता है, स्थिर रहता है। ये भी बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर हो जाएगा बढ़ता है। जैसे जैसे अर्थव्यवस्था का विकास होता है, डेवलपमेंट होता है, उस प्रकार उसी वैसे वैसे जीडीपी में तृतीय क्षेत्र का जीडीपी में तृतीय क्षेत्र का अंश हो जाएगा, अंश में अंश जो है बढ़ता है, अंश में वृद्धि हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे अधिक प्रोटीन पाई जाती है, किसमें पाई जाती है? ऑप्शन दिया हुआ उड़द के दाने, अरहर के दाने, मटर के दाने, सोयाबीन के दाने। तो सबको पता है सोयाबीन के दाने। बहुत ही इजी क्वेश्चन। सबसे अधिक प्रोटीन पाए जाते हैं चारों ऑप्शन जो दिया है उसमें से सोयाबीन के दाने। Right answer option four. Next question है, सिंधु सभ्यता के बारे में निम्न में से कौन सा कथन असत्य है? तो सिंधु सभ्यता के बारे में नगरों में नलियों की सुदृढ़ व्यवस्था थी, सिंधु सभ्यता में नलियों की व्यवस्था थी, तो ये राइट आंसर है। व्यापार और वाणिज्य उत्पन्न दशा में था, ये भी आप पढ़े होंगे। व्यापार भी और वाणिज्य भी दोनों उन्नत दशा में थी। मातृ देवी की उपासना की जाती थी क्योंकि मातृ कांस्य की मूर्ति मिला था, जिससे पता चलता है कि मातृ देवी की उपासना की जाती थी। इस प्रकार से देख रहे हैं कि तीनों ऑप्शन जो है आ, सही है। और चौथा ऑप्शन है लोग लोहे से परिचित थे, तो लोहे की खोज तो सोलह सोलहवीं सदी में हुआ है। लोहे की खोज लोग उस समय के लोग लोहे से परिचित छठी सदी सॉरी छठी शताब्दी में लोहे की खोज हुआ है, तो लोहे से उस समय के लोग परिचित नहीं थे। तो इसका राइट इसका इस सबसे तो ये रॉन्ग हो जाएगा। लोहे लोग लोहे से परिचित नहीं थे, इसमें ऑप्शन में दिया हुआ है परिचित थे, तो लोग उस समय लोहे से परिचित नहीं थे, तो इसलिए ये रॉन्ग हो जाएगा, इसलिए इसका राइट आंसर है ऑप्शन फोर हो जाएगा। उस समय लोहे से लोग परिचित नहीं थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूची वन सूची टू को सम्मिलित करने बोल रहा है, और इसमें सूची वन में दिया गया है प्लेग, एड्स, गंजापन, मलेरिया, कौन सा जीवाणु विषाणु के द्वारा ये लो रे सॉरी रोग होता है? तो प्लेग तो आपको पता होगा जीवाणु के कारण होता है, तो इसलिए इसका ऑप्शन फोर में हो जाएगा जीवाणु। एड्स विषाणु के कारण होता है, और गंजापन मलेरिया प्रोटोजोआ के कारण। और गंजापन को देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर कितना है? Question number one hundred ten, one hundred ten का फोर दिया हुआ है, four three two one, four three two one plague का जीवाणु हो जाएगा, और एड्स का विषाणु, गंजापन का कवक, कवक से गंजापन होता है, मलेरिया प्रोटोजोआ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में कौन सा एकमात्र राज्य है जहां सामान्य सिविल कोड लागू है? समान सिविल कोड लागू है जम्मू एवं कश्मीर, मिजोरम, नागालैंड, गोवा।
तो गोवा इसका राइट आंसर हो जाएगा। भारत में कौन सा एकमात्र राज्य है जहाँ सामान्य सिविल कोड लागू है? तो गोवा इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसने कौमी आवाज पत्र का आरंभ किया था? कौमी आवाज पत्र का आरंभ करने वाले थे जवाहरलाल नेहरू। करने वाले कौन थे? जवाहरलाल नेहरू, प्रथम प्राइम मिनिस्टर भारत का। तो पंडित जवाहरलाल नेहरू ने कौमी आवाज पत्र का आरंभ किया था। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से एक ना, एक ना न सी एस आई आर संस्थान को जो लखनऊ यूपी में स्थित है, पहचानिए कौन सा है? आई I S R है, N B R I C map I T R C है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा I I R A I I S R, option one. Next question है, पीसा पीसा की झुकी हुई मीनार गिर नहीं जाती है क्योंकि वह शीर्ष भाग में पतली हो गई, वह बड़े तल क्षेत्र को आच्छादित करती है। गुरुत्वाकर्षण केंद्र से जाने वाली ऊर्ध्वाधर लाइन तल के अंदर रहती है। राइट आंसर हो जाएगा option four. Next question, Taylor घाटी अवस्थित है, कहाँ अवस्थित है? तो अर्टीना अंटार्कटिका में टेलर घाटी अवस्थित है। Right answer option two. Next question, निम्नलिखित में से कौन दिल्ली का प्रथम सुल्तान था जो दूध में, युद्ध में लड़ता हुआ मारा गया था? प्रथम सुल्तान जो युद्ध में लड़ता हुआ मारा गया था दिल्ली का कौन सा सुल्तान था? अलाउद्दीन खिलजी, बहलोल लोदी, इब्राहिम लोदी या सिकंदर लोदी? तो इब्राहिम लोदी हो जाएगा मेरे ख्याल से, क्योंकि इब्राहिम लोदी और बाबर बाबर दोनों के बीच पानीपत के प्रथम युद्ध हुआ था जिसमें इब्राहिम लोदी की हार हुई थी, तो यही होना चाहिए, लेकिन एक बार देख लेते हैं। राइट आंसर इसका ऑप्शन थ्री सही है। इब्राहिम लोदी, इब्राहिम लोदी और बाबर के बीच में 1526 ईस्वी में पानीपत के प्रथम युद्ध हुई थी, जिसमें से इब्राहिम, जिसमें इब्राहिम लोदी की हार हुई थी और बाबर की जीत हुई थी, और उसी के बाद से बाबर मुगल साम्राज्य की स्थापना किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वैश्विक ताप, तापन के लिए सर्वाधिक उत्तरदायी गैसें है कौन सा? वैश्विक तापन के लिए सर्वाधिक उत्तरदायी गैस है कार्बन डाइऑक्साइड तथा मीथेन, अमोनिक या ब्यूटेन। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कार्बन डाइऑक्साइड और मीथेन, सबको पता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आर्थिक समीक्षा को तैयार करने तथा प्रकाशित करने का दायित्व निम्नलिखित में से किसको है? आर्थिक समीक्षा का तैयार करने और उसका दायित्व प्रकाशित करने का योजना आयोग को, योजना तथा कार्यक्रम क्रियान्वयन मंत्रालय को, वित्त मंत्रालय को। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थ्री, वित्त मंत्रालय का काम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पुरातत्व चुंबकीय साक्ष्य दर्शाता है कि भूतकाल में भारतीय भूखंड किसका है?
सॉरी खिसका है। पुरातत्व चुंबकीय साक्ष्य यह दर्शाता है कि भूतकाल में भारतीय भूखंड खिसका है, उत्तर की ओर खिसका है, उत्तर की ओर राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन वन। नेक्स्ट क्वेश्चन, किन उपलब्धियों के लिए ग्लोबल 500 पुरस्कार दिया जाता है? तो ग्लोबल 500 पुरस्कार पर्यावरण प्रतिरक्षण हेतु दिया जाता है। पर्यावरण प्रतिरक्षण के लिए ग्लोबल 500 पुरस्कार दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित तत्वों में से कौन जब वायु तथा अंधेरे में रखा जाता है तो स्वतः दीप्त हो उठता है? कौन सा होगा? तो श्वेत फास्फोरस हो जाएगा right answer option two. Next question है, संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत संसद के किसी सदन के सदस्य का पद सदन की अनुमति के बिना साठ दिनों तक सदन की सभी बैठकों में उसके अनुपस्थित रहने के आधार पर सदन द्वारा रिक्त घोषणा किया जा सकता है? क्वेश्चन नंबर 122, अनुच्छेद 101, अनुच्छेद 101 का फोर। क्वेश्चन एक बार फिर से देख लेते हैं। संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत संसद के किसी सदन के सदस्य का पद सदन की अनुमति के बिना साठ दिनों तक सदन की सभी बैठकों, हाँ, संसद के बिना अनुमति का ही अगर कोई भी सदस्य सदन से बाहर रहता है, साठ दिन तक अनुपस्थित रहता है, तो वह उसको जो है सदन को से रिक्त घोषित कर दिया जाता है। तो इसका आर्टिकल किसमें दिया हुआ, ऑप्शन दो और देख लेते हैं, आर्टिकल 102 1, तो इसका 101 फोर में इसके बारे में कहा गया है, इसमें इसका वर्णन किया गया है आर्टिकल 101 का फोर में कि कोई भी सदस्य अगर बिना बताए साठ दिन तक अनुपस्थित रहता है तो उसकी सदस्यता जो है रिक्त हो जाती है, समाप्त हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अंतिम अधिवेशन जिसमें बाल गंगाधर तिलक ने भाग लिया था, तो बाल गंगाधर तिलक ने अमृतसर अधिवेशन उन्नीस सौ उन्नीस, बाल गंगाधर तिलक तो कभी अधिवेशन में भाग ही नहीं लिया, अध्यक्ष, हाँ भाग लिए थे, अध्यक्ष नहीं बने थे, सॉरी भाग लिए थे बाल गंगाधर तिलक ने, अध्यक्ष कभी भी नहीं बना अपना बने बाल गंगाधर तिलक ने। तो अमृतसर अधिवेशन 1919 में इन्होंने भाग लिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2021 सॉरी दो हज़ार एक के जनगणना के अनुसार भारत के प्रथम वर्ग के नगरों का योगदान कुल नगरीय जनसंख्या में है, तो 56.5 परसेंट, फाइव जीरो परसेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में गरीबी रेखा के निर्धारण का आधार है आय आंकड़ा, बचत आंकड़ा, उपभोग आंकड़ा, निवेश आंकड़ा, कौन सा हो जाएगा? तो उपभोग आंकड़ा हो जाएगा इसका राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्टॉक फार्मिंग है क्या है? पशुओं का प्रजनन स्टॉक फार्मिंग है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मूर्ति पूजा का आरंभ कब से माना जाता है? पूर्व आर्य से, उत्तर वैदिक काल से, मौर्य काल से, कुषाण काल से। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन वन, पूर्व आर्य से मूर्ति पूजा का आरंभ माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्लोरोफिल पर्वत पर्णहरित में पाया जाता है, क्या पाया जाता है? तो मैग्नीशियम पाया जाता है क्लोरोफिल पर्ण, क्लोरोफिल में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मूर्ति पूजा का आरंभ कब से माना जाता है? तो मूर्ति पूजा का आरंभ पूर्व आर्य से माना जाता है, क्लोरोफिल में पाया जाता है, क्या पाया जाता है? तो मैग्नीशियम। निम्न से कौन एक रीट मंत्रालय ने कार्यवाही लंबित होने की दशा में लागू की जाती है? उत्प्रेषण, प्रतिशन, अधिकृत परीक्षा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थ्री, प्रतिषेध राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्प्रिंगिंग टाइगर पुस्तक जीवनी है, किनका है, किसका जीवनी है इसमें? स्प्रिंगिंग टाइगर पुस्तक की जीवनी सुभाष चंद्र बोस की है, इसमें सुभाष चंद्र की बोस की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में क्रियान्वित की जा रही निम्नलिखित योजनाओं में से कौन एक केंद्रीय सरकार की योजना है? गंगा एक्सप्रेसवे, महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम कार्यक्रम, ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन, जवाहरलाल नेहरू राष्ट्रीय शहरी नवीनीकरण। फिर से एक और क्वेश्चन देख लेते हैं, उत्तर प्रदेश पूछ रहा है, तो उत्तर प्रदेश में क्रियान्वित की जा रही निम्नलिखित योजनाओं में से कौन एक केंद्रीय सरकार की योजना नहीं है पूछ रहा है, तो गंगा एक्सप्रेस एक्सप्रेस वे यह योजना नहीं है। Right answer option one. Next question है, जब एक चलायमान वस्तु का वेग दुगना हो जाता है तो उसकी गतिज ऊर्जा होगी, उसकी गतिज ऊर्जा चार गुनी हो जाएगी। जब चलायमान वस्तु का वेग दुगना हो जाएगा तो उसका गतिज ऊर्जा डबल हो जाता है उसका। नेक्स्ट क्वेश्चन, टॉर्नेडो बहुत प्रबल उष्णकटिबंधीय चक्रवात है जो उठाते हैं कैरिबियन सागर, जो उठते हैं कैरिबियन सागर से उठते हैं टॉर्नेडो चक्रवात, जो बहुत ही प्रबल होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन वन में मोहम्मद तुगलक की प्रतीक मुद्रा योजना असफल सिद्ध हुई, और आर में दिया हुआ है, कारण में दिया हुआ मोहम्मद तुगलक का मुद्रा निर्गमन पर उचित नियंत्रण नहीं था। सही उत्तर का चयन कीजिए। तो इसका सही उत्तर ए और आर दोनों सही है। आर सही व्याख्या करता है ए की, क्योंकि मोहम्मद तुगलक का मुद्रा निर्गमन पर उचित नियंत्रण नहीं था। तो इस प्रकार से इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन वन, ए और आर दोनों सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव।
ये रहा question number thirty five. Ozone जैविक जीवन के परम आवश्यक है, कारण ओजोन पर पृथ्वी को उच्च ऊर्जा विकिरण से संरक्षित करती है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आ, ये और दोनों सही है, ऑप्शन वन। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन माल के आयात हेतु विदेशी विनिमय की स्वीकृति देता है? माल के आयात हेतु विदेशी विनिमय की स्वीकृति देता है भारतीय रिजर्व बैंक, राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन युग्म सुमिलित है? तो लाल मिट्टी अत्यधिक निक्षालन, जलोढ़ मिट्टी नाइट्रोजन और ह्यूमस की अधिकता, और लेटेराइट मिट्टी पोटास एवं जैव पदार्थों की अधिकता, काली मिट्टी लोहा में विपन्न। निम्नलिखित में से कौन युग में सुमिलित है? तो लाल मिट्टी अत्यधिक निक्षालन होता है, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू। नेक्स्ट क्वेश्चन, लोक प्रशासन शिक्षा एवं प्रबंधन के लिए लाल बहादुर शास्त्री राष्ट्रीय पुरस्कार 2014 किसे प्रदान किया गया? तो Shri Chandi Prasad Bhatt, sorry doctor A S Pillai को प्रदान किया गया है, प्रदान किया गया है लोक प्रशासन शिक्षा एवं प्रबंधन के लिए लाल बहादुर शास्त्री राष्ट्रीय पुरस्कार 2014 में प्रदान किया गया था डॉक्टर ए एस पिल्लई को। निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ मधुरतम है? सुक्रोनिक एसिड, सुक्रेलोस और सैक्रीन, एस्पार्टेम। तो इसका राइट आंसर है सैक्रीन हो जाएगा, option three. Next question, Bharat में नागरिकता के निम्नलिखित विशेषताओं में से कौन सी सही है? राज्य तथा राष्ट्र की दोहरी नागरिकता, राज्य की एकल नागरिकता, संपूर्ण भारत की एकल नागरिकता, भारत और अन्य देश की दोहरी नागरिकता। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा संपूर्ण भारत की एकल नागरिक एकल नागरिकता। भारत में नागरिकता की निम्नलिखित विशेषताएँ कौन सी सही है? तो संपूर्ण भारत में एकल नागरिकता, right answer option three. Next question, निम्नलिखित में से किस आंदोलन में गांधी जी, किस आंदोलन से गांधी जी संबंधित नहीं हैं? खिलाफत आंदोलन, व्यक्तिगत सत्याग्रह इसमें भी थे और खिलाफत में भी थे गांधी जी, और भारत छोड़ो भारत छोड़ो आंदोलन में नहीं थे गांधी जी, स्वदेशी आंदोलन में भी थे। तो इसका भारत छोड़ो आंदोलन लेकिन गांधी जी के ही नेतृत्व में किया गया था, बाद में इसको नेतृत्व विहीन हो गया था भारत छोड़ो आंदोलन। तो इस प्रकार से ये भी तो गांधी जी इसमें इससे, इससे भी संबंधित है। स्वदेशी आंदोलन, स्वदेशी आंदोलन ऑप्शन फोर दिया हुआ है राइट आंसर इसमें, लेकिन इसमें मेरे को डाउट है, एक बार देखना होगा। ऐसे स्वदेशी आंदोलन दिया हुआ है। खिलाफत आंदोलन में भी तो थे और व्यक्तिगत सत्याग्रह आंदोलन महात्मा गांधी नहीं चलाया था, भारत छोड़ो आंदोलन भी महात्मा गांधी इसको नेतृत्व किए थे, शुरू महात्मा गांधी ही चलाया था, बाद में जब महात्मा गांधी को गिरफ़्तार कर लिया गया था तब ये नेतृत्व विहीन हो गया था भारत छोड़ो आंदोलन। तो और स्वदेशी आंदोलन स्वदेशी आंदोलन को देखना होगा, इसका आंसर तो दिया हुआ है स्वदेशी आंदोलन, थोड़ा कंफ्यूजन है, ठीक है, देख लेंगे बाद में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का सर्वाधिक नगरीकृत राज्य है कौन सा होगा? नगरीकृत राज्य गुजरात, महाराष्ट्र, तमिलनाडु या फिर पश्चिम बंगाल। नगरीकृत बोल रहा है नगर, तो तमिलनाडु इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय कृषि विकास योजना के लिए निम्नलिखित में से कौन सी वित्त व्यवस्था सही है? राज्य केंद्र, राज्य और केंद्र का वित्त व्यवस्था जीरो परसेंट राज्य का और केंद्र का हंड्रेड परसेंट राष्ट्रीय कृषि विकास योजना के लिए। केंद्र का जीरो परसेंट होता है और सॉरी राज्य का जीरो परसेंट और केंद्र का हंड्रेड परसेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा प्रमुख काजू उत्पादक राज्य है? तो सबको पता है काजू उत्पादक राज्य है Maharashtra. Maharashtra right answer option two. Next question, सत्यमेव जयते शब्द किस उपनिषद से लिया गया है? तो मुंडकोपनिषद से लिया गया है सत्यमेव जयते, राइट आंसर ऑप्शन वन हो जाएगा। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, सत्यमेव जयते किस उपनिषद से लिया गया है? आ, हमेशा इस क्वेश्चन को पूछ ही दिया जाता है एग्जाम में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा प्रभेद भारत में प्रभावी है? कौन सा प्रभेद भारत में प्रभावी है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option three, H I V one C. Next question, उच्च न्यायालय के सेवानिवृत्त जज की पेंशन कहाँ से दी जाती है? उच्च न्यायालय के सेवानिवृत्त जज की पेंशन भारत की सिंचित निधि से, संचित निधि से दी जाती है। भारत की संचित निधि से पेंशन दी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है? मोतीलाल नेहरू, नेहरू रिपोर्ट, मोतीलाल नेहरू ने ही नेहरू रिपोर्ट तैयार किया था। एम के गांधी, महात्मा गांधी, चंपारण आंदोलन, ये भी सही है। S C Bose, Subhash Chandra Bose, forward bloc की स्थापना इन्होंने ही किया था, सुभाष चंद्र बोस ने ही। और एम ए जिन्ना, खिलाफत आंदोलन एम ए जिन्ना द्वारा, मोहम्मद जिन्ना के द्वारा नहीं चलाया गया था। तो इस प्रकार से इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फोर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का दूसरा फॉरेंसिक विश्वविद्यालय निम्न से कहाँ स्थापित होने के लिए प्रस्तावित है? तो रामपुर इसका राइट आंसर हो जाएगा। Next question, C T scan, C T scan करने में प्रयोग में लाई जाती है किस चीज का? तो एक्सरे।
एक्सरे कर, एक्सरे किरणें को प्रयोग में लाया जाता है सीटी स्कैन करने के लिए। अभी तो सबको पता होगा कोरोना के चलते सीटी स्कैन क्या होता है, किस लिए कराया जाता है, क्योंकि जिसको जिसको भी कोरोना का टेस्टिंग हो रहा है या कोरोना होने का संभावना लग रहा है तो सभी को डॉक्टर सीटी स्कैन करवा रहा है। तो ये राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फोर, एक्स किरणें। तो ये थे आज के social study से महत्वपूर्ण क्वेश्चन। 2017 में सारे क्वेश्चन पूछे गए थे यूपी टेट में, तो बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तो अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें एंड साथ में लाइक करें एंड शेयर करें। Thank you.